तो फाइनली गाई यहां पे यार मी उआई की जो सबसे बेकार चीज यहां पर आपको देखने को मुल दी थी मी उआई 11 सो जो आया था उसके अंदर एक मेजर चेंज आप डेट आ गया है उसके बात कर रहे हूं मैं यहां पर मी उआई की एव वॉल्ड की तो आप मेरे सामने पसंदा है तो like share जरूर से कर देना एम करते हैं 300 like का please यहां पर complete करा दो like करते हो थोड़ा था मज़ा आता है कि और आपके लिए video बनाऊं तो यहां पर आप मानोगे मेरे बात जरूर से कि यहां पर MIUI 11 में जब से आया है बहुत ही बेकार यहां पर आपको देखने को मुलता है एक तो पहले ही lag करता है उपर से बहुत सारे ads के साथ यहां पर यहां पर यह भरा हूँ आपको मिल जाता है लेकिन इसका एक latest update आया है जिसको यार थैंक्स टो यार मेरे telegram group में एक subscriber है उ उनको थैंक्स में नाम यहां पर याद नहीं है मुझे तो आप यहां पर यह देख सकते हूं यह update आपको latest app vault का देखने को मिलता है जिसके अंदर आपको मैं यहां पर version दिखा हूं तो देख सकते हूं 12.3.2.3.2 आपको यह देखने को मिल जाता है और अगर आपके में नही सीन जल रहा है और यहां पर global के लिए अलग सीन यहां पर आ गया है अब इसमें आप देख सकते हो major change में आपको यहां पर देखने को मिल जाता है जिसमें पहले आपको simple type का एक देखने को मिल जाती है उसके नीचे as usual आपको shortcuts वगेरा देखने को मिल जाएंगे जिसमें आप यूज कर सकते हो जो भी है अपना कस्टमाइज कर सकते हैं उनसे जादा आप एड नहीं कर सकते तो यह चीज आपको यहां पर देखने को मिल जाती है उसके लावा नीचे recommendation और tools वगेरा और यहां पर joystick picks यह सब आपने देखा था यह as usual आपको देखने को मिलता है लेगिन change जाब और यहां पर देख सकते हूं कि नीचे आपको यहां पर अलग से icons देखने को मिल जाते हैं जिनकी वज़े से यहां पर यह आपका हमेशा lag करता था वह तीस थी यहां पर यह news वाला क्योंकि news वाली tiles को भी इसके अंदर ही गुसा दिया गया था तो अब इसके लिए ए search का option तो अच्छा लगा लेकिन बुरा इसलिए लगा यार मुझे बस क्योंकि यार यह मी के browser में open हो रहा है Chrome में open नहीं हो रहा है मैं try किया एक दो बार अब हो सकता है कि यार आगे चलके आपको future में choose करने की update मिल जाए कि आपका यह Chrome में ही open करे लेकिन फिलाल तो अगर आ आप यहां पर देख सकते हो तुरंत ही बिना किसी problem के आप यहां पर कोई भी चीज प्ले करोगे तो वो open हो जाएगी फिर से me browser के अंदर तो यह भी एक बहुत बुरी चीज मुझे लगी जो कि यार मुझे अच्छा नहीं लगा हाला कि यहां पर YouTube का integration दिया है यह चीज Gets app का आपको यहां पर एप का recommendation देखने को मिलता है कि आपका fix यहां पर क्लिक करोगे तो यहां पर आपको उपन कर देगा जिस पर आप यहां पर डाउनलोड कर सकते हो get app की help से तो यह सब चीज देखने को मिलती है हाला कि एक अच्छी चीज यहां पर मुझे और लगी है कि अगर आप इसको back करोगे यहां पर जो कि आप यहां पर हटोगे और यहां पर अपने home पर आओगे तो अदम नीचे slide करोगे तो आपको सबसे नीचे एक option मिलता है settings का जहां पर आओगे तो आपको सबसे उपर recommended का आपको जो टाइस देखने को मिल जाता है इसके अंदर आपको जो भी फालतू चीज है उसको हटा सकते हो जैसे कि इसको advanced tool को हटा दिया joystick picks को हटा दिया utilities को हटा देते है steps को रहने देते है call a cab यहां इसको रहने देते है और यह आप यहां पर हटा सकते हो तो यहां पर देखो कि यह सब चीज यहां पर हट गई है तो जो कि एक और smoothness आपके बना देती है उसे इलावा यह एक अची चीज है कि जो news tab है search tab है video tab है games tab है इन सब को भी आप खुझ से हटा सकते हो तो मैंने मालो या news ही रखना है और सब यूज भी करते नहीं हो तब भी update कर लो क्योंकि इस update में यह चीज काफी अच्छी कर दी है कि smoothness एक तो यार काफी अच्छी हो गई है और जो नीचे टैप दे दिया ना उसोने पर सवागा हो गया है क्योंकि आर आपको फोई भी आपको लैग नहीं देखने को मिलेगा फा इसा देते तो और भी बढ़िया होता लेकिन यहां पर थोड़ा different करके आपको यहां पर दे रहा है तो यह भी अच्छा है क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो useful चीज आ गई है जैसे आप यहां पर shortcuts वगएरा कर सकते हो advanced tool cricket वगएरा का notes वगएरा और यहां पर daily tunes वगएरा चल रहा है फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही मिलूंगा आपसे और नहीं वीडियो के साथ और कमेंट करके बताओ कि आपको यह टैप कैसा लगा यह वाल का नया update नीचे कमेंट सेक्शन में मिलता होने वीडियो में तब तक लिए टेक कियर बाइबाइबाइबाइबाइ बेल इसली करुपी झाल यह टूए कि अबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ।